दोस्तों, आज हम आयुर्वेद जगत की एक अत्यंत ही सुप्रसिद्ध औषधि के ऊपर चर्चा करेंगे। जी हाँ, मैं शुक्रमातृका वटी के विषय में बात कर रहा हूं। आज मैं आपको इस औषधि के विषय में संपूर्ण विस्तार से जानकारी देने वाला हूं। बताऊंगा कि आखिर इस औषधि को बनाने में किन-किन घटकों की आवश्यकता होती है, क्या कुछ इसके लाभ हैं, किस प्रकार इसे प्रयोग करना चाहिए और क्या-क्या सावधानी इसके प्रयोग के दौरान आपको बरतनी चाहिए, और भी बहुत कुछ इस वीडियो में रहने वाला है। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, औषधि के बारे में आपको बताने से पूर्व बता देना चाहूंगा कि यह वीडियो केवल औषधि के विषय में जानकारी उपलब्ध करवाने हेतु बनाया गया है। यह किसी भी प्रकार का किसी भी दवा या फिर किसी भी कंपनी का प्रचार प्रसार नहीं है। मैं आपसे प्रार्थना करूंगा कि स्वयं से चिकित्सा करने के बजाय किसी अच्छे Ayurvedic चिकित्सक से सलाह विमर्श करने के पश्चात ही आप किसी औषध का प्रयोग करें, यही आपके लिए हितकर रहेगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। पेशाब करते समय उसमें जलन की अनुभूति होना या फिर पेशाब का कठिनाई से उतरना, मूत्र व संस्थान से संबंधित विभिन्न परेशानियां, इसके अलावा आपकी इच्छा के विरुद्ध होने वाला किसी भी प्रकार का वीर्य स्राव, वात पित्त कफ या फिर द्वंद्व और त्रिदोषज 20 प्रकार के prameh, साथ ही साथ वीर्य का पतलापन, स्वप्न दोष, शीघ्र पतन और आंशिक व संपूर्ण नपुंसकता जैसी समस्याओं को यह औषधि दूर कर शरीर के प्राकृतिक वर्ण को निखारने का कार्य करती है। शरीर की प्राकृतिक अग्नि को यह प्रज्वलित करती है। शारीरिक व मानसिक रूप से आप में बल और क्षमता की वृद्धि करती है। सप्त धातु की पुष्टि करने वाली इस औषधि का वर्णन सर्वप्रथम भेषज रत्नावली के prameh चिकित्सा प्रकरण में किया गया था। चलिए इस औषधि के घटकों के बारे में जान लेते हैं। इस औषधि के प्रमुख घटक हैं गोखरू, हरितकी, विभीतकी, आमलकी, छोटी इलायची, दारू हरिद्रा, धान्यक, चव्य, तालिसपत्र, सफेद जीरा, शुद्ध टंकण, अनारदाना, शुद्ध guggulu, शुद्ध पारद, शुद्ध गंधक, अभ्रक भस्म और lauh bhasma. मैं इस औषधि को बनाने का तरीका आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि बाजार में लगभग हर दवा कंपनी द्वारा या बनी बनाई बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाती है और इसे बनाना सामान्य जन के बस की बात है भी नहीं, इसलिए इस औषधि को बनाने का तरीका बताने का कोई औचित्य है नहीं। इस औषधि का प्रभाव मुख्य रूप से वातवाहिनी और वीर्य का वहन करने वाली नाड़ियों पर होता है। साथ ही साथ संपूर्ण मूत्र व संस्थान पर भी यह कार्य करती है। इसके सेवन से वीर्य स्राव तथा वात, पित्त एवं कफ, स्वप्न दोष, मूत्रकृच्छ और अश्मरी आदि विभिन्न रोगों में बहुत ही अच्छा लाभ प्राप्त होता है।
यह औषधि रक्त धातु की वृद्धि कर मांस ग्रंथियों को मजबूत बनाती है, शुक्र धातु को शुद्ध व गाढ़ा बनाती है और इस वटी से मानसिक शक्ति में भी वृद्धि होती है। जहां तक बात है इस औषधि की प्रयोग विधि की, तो एक से दो गोली सुबह शाम ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन करते हुए अनार के रस या फिर पानी के साथ इसका प्रयोग करवाने पर विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। दोस्तों, मैं अपने अनुभव से यहाँ एक बात कहना चाहूँगा, यह औषधि अकेले जितना अच्छा लाभ प्रदान करने की अपने अंदर क्षमता रखती है, उससे कई गुना अच्छा लाभ यह औषधि एक उत्तम औषधि के साथ प्रयोग करवाने पर करती है। आमतौर पर इस औषधि का प्रयोग चंद्र प्रभावटी, कामचूड़ामणि रस, वीर्य शोधनवटी, वीर्य स्तंभनवटी, मकर ध्वजवटी आदि का संयोग कर करवाया जाता है। यह सब रोगी की स्थिति और रोग के ऊपर निर्भर रहता है। तो दोस्तों, बहुत ही शीघ्रता के साथ लाभ दिखाने वाली और प्रभावशाली यह औषधि है। आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।